जितनी महिलाओं ने कठनाय उठाई हैं जब से मोधी सरकार आई हैं इन दस सालों में हत्याय हो रही हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं है जो एलेक्शन हो इस बार का बैलेट पेपर पर ही हो लोगों को आपस में लड़ाया है कोई आप उन्हागत करने के लएं देश में अभी कैसा महुल चल रहा है आप महिलाओं के साथ हत्याय हो रही हैं महिलाओं के साथ यहां पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बारे में कहा जाता है लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं है जब से मोधी सरकार आई हैं जितनी बिजैपी सरकार है बटाप वो मोधी सरकार में बदल गई है तो जो हो रहा है वह हम चाहते हैं कि बदले एलेक्शन का मिशन आफ इंडिया के बारे में बोलना चाहूंगी जो जो इविएम के उपर विचार किया जा रहा है कि बुले बैलेट पेपर पे लेक्शन हो हम भी वाली है बिजेपी सरकार ठीक काम नहीं कर रहे हैं लोगों को आपस में लड़ाया है बाकी बहुत सारे ऐसे बुद्धे हैं जिन पर ध्यान देना चाहिए था उन्हों ने उन को नौकरिया मिलेगी रोजगार मिलेगा महंगाई के उपर जो मुद्धा है महंगाई कम हो जाएगी हमारी विंती है कि इन चीज़ों पर देया जाए यह महिंगाई ना महिंगाई यह गरीब तो मर रहे हैं महिंगाई से बहुत मर रहे हैं बहुत महिंगाई नहीं हो रहा है यह मोधी जी कुछ भी नहीं कर रहे हैं महिंगा और ज्यादा बढ़ा रहे हैं लेकिन मोधी जी कुछ नहीं अभी राउल जी आ रहा है ना तो राउल जी का सत्त आना ही मंगता है राउल जी को जरूर है राउल जी गरीब को देखेगा और करेगा नहीं आएंगे बस उनको बाहर लोगों की विचार क्या है जो प्रॉब्लम्स में हैं उनको फुरसती नहीं है यह सुनने के लिए कि हम क्या चाहते हैं हमारी भारतिय जनता क्या चाहती है कि क्या हो हमारे संबानी वो और अमीर होते चाहरे उनको इस चीज़ों पर गौर करनी चाहिए लेक्शन के उनको गोटाला करें बस इनका काम यही है और हिंदु मुसल्मान को लड़ाए नियाय का हक मिलने तक